हरे कृष्ण, आज की सरल कहानी में आपका स्वागत है काशी में रहने वाला कुमार नाम का एक व्यपारी था उसको कुष्ट रोग था दुखी हो वो सोचने लगा कि पत्नी, बच्चे, व्यपार, पैसा इन सब का क्या फायदा जब स्वास्थे ही नहीं है उसने अपने परिवार को बुलाया और बोला मुझे गंगा जी में डाल दो, मैं जीवित नहीं रहना चाता पिता की ये बात सुन, बच्चे पहले तो नहीं माने परन्तु उनकी पीडा देख बाद में मान गए भारी मन से तयारी करी और सर और पैर पर मटका बानने के लिए लाए उसी समय कबीर दास जी का एक शिश्य पदमनाबन ये सब कुछ देख रहा था और उसने पूछा कि क्या कर रहे हो बच्चों ने पूरी बात सुनाई पदमनाबन बोला मुझे एक बार अपने पिता जी से मिलने दो वो कुमार से मिला और बोला 84 लाख योनियों के बाद तुमें ये मनुश्य जीवन मिला और तुम इसको ऐसे समाप्त करना चाहते हो कुमार बोला मैं क्या करूँ मैं अपने रोक से दुखी हूँ पदमनाबन बोला एक बार राम नाम का जाप हिदेर की घहराईयों से और विश्वास से करो देखो तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे कुमार बोला राम नाम में इतनी शक्ती है क्या शिश्य बोला बिल्कुल है कुमार ने विश्वास के साथ नाम लिया और वो बिमारी और पीडा से मुक्त हो गया राम नाम आउशदी है हिदे से पूरी आस्था के साथ जपने से जीवन में परिवर्तन अवश्य आता है सर्वम श्री कृष्ण अरपनम